नमस्ते दोस्तों, मैं आरोही आरोही के चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत है। आज मैं एक छोटी सी वीडियो लेके आई हूँ और बहुत ही छोटी वीडियो है एकदम, लेकिन टेस्टी रेसिपी बनाएंगे, मीठी कुछ मीठा बनाएंगे आज। तो यहाँ पे हम बनाएंगे सेवइयाँ। सेवइयाँ बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हमें दूध Sewai कैसे कितना लेना है और ये पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाएगी। तो हम लेंगे, गैस पे रखेंगे कढ़ाई, मोटे तले की कढ़ाई लीजिए, उसमें दो चम्मच देसी घी लीजिए और अपने सेवइयों को भूनिए। तो यहाँ पे मैं लिया है डेढ़ लीटर दूध, तो यहाँ पे हमने लिया है सौ ग्राम सेवइयाँ। इतना लेंगी तो ना आपकी ज़्यादा गाढ़ी होगी Sewai और ना ही ज़्यादा पतली होगी, एकदम परफेक्ट बनेगी। तो दूध को अच्छे से खौला लेना है। दूध आपका पहले से खौला हुआ है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप दूध को खौलाना है और सेवइयों पे ध्यान देना है, नहीं तो आप नहीं सेवइयों को चलाएंगी तो सेवइयाँ आपकी जल जाएंगी नीचे से। तो हमारी सेवइयाँ जो है भून के तैयार हो गई हैं। अब गैस को हम करेंगे बंद। बहुत छोटी सी वीडियो है और बच्चों के लिए बहुत अच्छी रेसिपी है। तो हमारा दूध खौल चुका है और मैं किशमिश को धुल के हम मिक्स करेंगे और चीनी, चीनी आप अपने स्वाद अनुसार लीजिए। बच्चों को हम मैगी बना के देते हैं, जिद करते हैं बच्चे, इनकी उनको छोटी मोटी भूख लगती है। जिनके बच्चे दाल चावल रोटी वगैरह नहीं खाते तो उनको सिर्फ दूध नहीं दीजिएगा, उनको दलिया बना लीजिए गेहूं का, या तो ऐसे ही Sewai को भून करके फ्रिज में रखिए और पाँच मिनट में उनको सेवइयाँ बना के खिलाइए, तो उनके शरीर में जो है एक अच्छा प्रोटीन जाएगा। सेवइयाँ लेते समय ध्यान दीजिए कि सेवइयों को के पैकेट के ऊपर लिखा होता है कि वो गेहूं की Sewai है, वही लीजिएगा, मैदे की नहीं लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे हमारी सेवइयाँ बन के तैयार हो गई हैं, ये पाँच मिनट में पक जाएंगी। आपके घर में कोई डायबिटीज़ के लोग हैं तो उनके लिए यहाँ पे गुड़ यूज कर सकती हैं, और दूध तो अपने आप में बहुत मीठा होता है। तो मिलती हूँ अगली वीडियो में, अगली रेसिपी में। देखिए मीठी रेसिपी बन के तैयार हो गई है, बच्चों को खिलाइए, खुद खाइए। Thank you. मिलती हूँ अगली वीडियो में। Thank you.